हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे उत्तरवर्ती शूर शासकों की। जैसा कि हम लोगों ने देखा कि 1540 में मुगल साम्राज्य के दूसरे शासक यानी हुमायूं की बिलग्राम के युद्ध में हरा के शेरशाह सूरी ने सूर वंश की स्थापना की थी। दोस्तों 1540 में शेरशाह सूरी बनता है सूर वंश का पहला शासक। लेकिन 1545 आते आते एक युद्ध अभियान के दौरान दुर्घटनावश शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाती है। एक बड़ा साम्राज्य पीछे छोड़ के शेरशाह सूरी हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। लेकिन दोस्तों, इस साम्राज्य को संभालने वाला उसका कोई भी उत्तराधिकारी इस लायक नहीं था जो उसके अनुरूप योग्यता रखता हो। नतीजतन मात्र एक दशक में ही सूर वंश का हमेशा के लिए पतन हो जाता है। तो यहाँ हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से शेरशाह सूरी के उत्तराधिकारियों ने कार्य किया और देखेंगे कि किस तरीके से उन्होंने सूर वंश को आगे बढ़ाने की कोशिश की। तो दोस्तों 1545 में शेरशाह सूरी की कालिंजर के युद्ध के दौरान एक बारूद में आग लगने के कारण शेरशाह सूरी की दुर्घटनावश मृत्यु हो जाती है और उसका उत्तराधिकारी घोषित किया जाता है उसके छोटे पुत्र Jalal Khan को, यानी Jalal Khan जो अपना राज्याभिषेक कराता है इस्लाम शाह के नाम से और बनता है सूरवंश का दूसरा शासक। लेकिन दोस्तों, योग्यता के क्रम में इस्लाम शाह शेरशाह सूरी के काफ़ी करीब था, इसलिए दिल्ली दरबारी सरदारों ने इस्लाम शाह को सत्ता सौंपी सूरवंश की और उसके बड़े भाई को सत्ता से बेदखल कर दिया। नतीजतन दोनों के मध्य काफ़ी विवाद रहा और अंततः Jalal Khan इस विवाद में विजयी होता है और सत्ता संभाले रखता है सूरवंश की। लेकिन दोस्तों, अत्यधिक कुछ भी नहीं कर पाया था इस्लाम शाह भी। फिर भी इस्लाम शाह ने अपने पिता की कुशल प्रशासनिक नीतियों को जारी रखा और कोशिश की कि, कि जिस तरीके से शेरशाह सूरी ने एक केंद्रीकृत शासन व्यवस्था सौंपी थी उसे, उसको वो बनाए रखे। दोस्तों, कम से कम वो प्रयास करता रहा अपने पिता की भांति कि वो शासन व्यवस्था बढ़ा नहीं सकता है या बेहतर नहीं कर सकता है तो बनाए जरूर रखे। दोस्तों, इस्लाम शाह ने अपने पिता का बदला लेने के लिए उसी किले पर दोबारा हमला कर दिया जहां शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी और कालिंजर के इस अभियान के दौरान कुछ दिनों में ही उसने कालिंजर को जीत लिया और अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए जो भी कालिंजर के किले के अंदर राजपूत मौजूद थे उनकी उसने हत्या करवा दी।
तो दोस्तों, एक अभियान इस्लाम शाह के भी हिस्से में आता है कालिंजर पे, और अधिक इतिहास में इसका वर्णन नहीं मिलता है, ज़्यादा कार्य इसके नहीं मिलते हैं। 22 नवंबर पंद्रह को इस्लाम शाह की भी मृत्यु हो जाती है दोस्तों, और इसके बाद सत्ता आती है इसके पुत्र के हाथों में। तो इसकी मृत्यु के बाद इसका पुत्र Firoz Shah गद्दी पर बैठता है। लेकिन दोस्तों, शेरशाह सूरी का एक भतीजा यानी Firoz Shah का चाचा मोहम्मद मुबारक खां Firoz Shah की हत्या कर देता है, यानी अपने भतीजे को समाप्त कर देता है और सत्ता अपने हाथों में ले लेता है। तो इस्लाम शाह का पुत्र अधिक दिनों तक सत्ता पे नहीं रहा, उसको उसी के चाचा ने हटा दिया। अब Mubariz Khan ने Muhammad Adil Shah के नाम से शासन किया और दोस्तों इसने शासन जरूर किया, लेकिन इसके पीछे एक व्यक्तित्व था जिसका नाम था हेमू, जो कि इसका सेनापति था। और दोस्तों मुबारिज खां के हिस्से में इसने जो बहादुरी और योग्यता का परिचय दिया कि इसने कभी भी कोई भी युद्ध हारा नहीं और मुबारक खां की सत्ता को काफ़ी बनाए रखा। तो दोस्तों मुबारिज खां या Muhammad Adil Shah के पीछे हेमू का नाम था, हेमू का हेमू की योग्यता थी। और दोस्तों हेमू का प्रभाव भी बहुत ही बेहतर था उस समय के शासकों से, जिसके बारे में हम लोग आगे की वीडियोस में बात करेंगे। तो दोस्तों Muhammad Adil Shah के समाप्त के बाद उसका उत्तराधिकारी बनता है Ibrahim Shah Suri. Ibrahim Shah Suri ये पांचवा शासक बनता है सूर वंश का, खास कुछ भी नहीं कर पाया है दोस्तों ये भी। और इसके बाद उत्तराधिकारी बनता है Ahmed Shah. और दोस्तों Ahmed Shah ने अपना राज्याभिषेक कराया था sikandar shah suri के नाम से, और 1555 में सत्ता संभालने के महज कुछ दिनों बाद ही हुमायूँ ने हिंदुस्तान पे दोबारा हमला कर दिया। और चूंकि सूर वंश की कमर पहले से टूट चुकी थी, केवल उस पे एक धक्का लगाने की आवश्यकता थी और ये काम कर दिया हुमायूँ के आक्रमण ने। तो दोस्तों sikandar shah suri हार जाता है हुमायूँ से और साथ ही समाप्त भी हो जाता है, और साथ ही समाप्त हो जाता है सूर वंश का आधिपत्य भी दोबारा स्थापित हो, हो जाता है 1555 में हुमायूँ का राज्य या मुगल साम्राज्य हिंदुस्तान की गद्दी पे। तो दोस्तों ये कहानी थी 1540 से लेके 1555 तक सूर वंश के शासन की।
दोस्तों, पूरे सूर वंश में केवल शौर्य और पराक्रम का एक ही नाम रहा और वो था शेरशाह सूरी, और उसी के साथ समाप्त हो जाता है धीरे धीरे करके सूर वंश 1555 में। तो दोस्तों, ये कहानी थी सूर वंश के उत्तरवर्ती शासकों की। आगे के वीडियो में हम लोग हेमू के बारे में देखेंगे। दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।